आज हम आपको रेफरेंस टैब के Index block के अंतर्गत सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। यदि आप चाहते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट में कुछ ऐसे वर्ड लिखे हैं जिनका आप Similar Word अलग से दर्शाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको Mark Entry के ऑप्शन का उपयोग करना होगा। इस ऑप्शन की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट में किसी भी वर्ड के जितने भी Similar Word's हैं उन सभी Word's को अलग से Index कर सकते हैं। तो चलिए अब इसे प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप देखेंगे हमने यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट लिया हुआ है जिसमें हमने कुछ Word's को हाईलाइट किया हुआ है रेड कलर से, और इसके नीचे की तरफ अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आप देखेंगे हमने उनके रिलेटेड Word's का एक Index यहाँ पर तैयार किया हुआ है। अगर आप इस तरीके से अपने किसी भी डेटा का Index तैयार करना चाहते हैं किसी भी वर्ड के Similar Word से रिलेटेड, तो आप किस तरीके से इसे कर सकते हैं, तो चलिए आइए सीखते हैं। मान लीजिए इस डॉक्यूमेंट के कुछ Word's को हम Similar Word से Index करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको रेफरेंस टैब पर जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा Index block का, और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा Mark Entry का। तो इसका आप किस तरीके से यूज़ करेंगे, सबसे पहले आपको उस वर्ड को सेलेक्ट करना पड़ेगा जिस वर्ड का आप Similar Word यहाँ पर टाइप करना चाहते हैं। तो उसके लिए मान लीजिए हम यहाँ पर ऑफिस को सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पर हम चले जाते हैं Mark Entry पर। Mark Entry पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर मार्क Index एंट्री का एक डायलॉग बॉक्स आपके सामने रिप्रेजेंट हो जाएगा और यहाँ पर आपको मेन एंट्री में ऑफिस लिखा हुआ दिखाई दे जाएगा। इसके बाद सब एंट्री के अंदर आप अपने ऑफिस से रिलेटेड जो भी आपका Similar Word है यहाँ पर वो टाइप कर दीजिए। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं एजेंसी। एजेंसी टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको करंट पेज को ही सेलेक्ट करके रखना है और नीचे की तरफ आपको मार्क पर क्लिक कर देना है। तो आप देखेंगे यहाँ पर ऑफिस के जस्ट बगल में उसका Similar Word आपको दिखाई देगा और इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने कुछ मार्क्स बनकर के रिप्रेजेंट हो जाएंगे। इन मार्क्स को कैसे हटाया जाता है मैं लास्ट में आपको वो भी बता दूंगा। सबसे पहले हम सभी Word's को यहाँ पर मार्क कर लेते हैं। तो इसके बाद मान लीजिए हम यहाँ पर डिस्कस को मार्क करना चाहते हैं, तो डिस्कस पर आने के बाद आपको डबल क्लिक करना है। जैसे आप डिस्कस पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पर Mark Entry पर आकर के जैसे एक बार क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर मेन एंट्री में डिस्कस यहाँ पर दिखाई दे जाएगा और उसका सब एंट्री यानी कि जो भी इससे Similar Word है वो यहाँ पर आप टाइप कर दीजिए। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं टॉक ओवर और उसके बाद सेम एज इट इज यहाँ पर भी इसे मार्क कर दीजिए। इसे मार्क करने के बाद हम नेक्स्ट वर्ड को यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर फर्दर को सेलेक्ट करते हैं। फर्दर को सेलेक्ट करने के बाद वापस से आपको यहीं पर ही क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसका सब एंट्री यहाँ पर टाइप कर देना है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं अपोजिट।
अपोजिट टाइप करने के बाद हम इसे भी यहाँ पे मार्क कर देते हैं। मार्क करने के बाद हम नेक्स्ट वर्ड को सिलेक्ट करते हैं। इसी तरीके से जितने भी Word's आपके पास हैं उन सभी Word's को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। मान लीजिए हम यहाँ पर मोस्ट को सेलेक्ट करते हैं और वापस से हम Mark Entry पर क्लिक करते हैं। आप देखेंगे वापस से मोस्ट यहाँ पर दिखाई दे जाएगा और उसके बाद यहाँ पर इसका जो Similar Word है वो यहाँ पर टाइप कर दीजिए। जैसे मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ हाईएस्ट और उसके बाद यहाँ पर मार्क कर देता हूँ। सेम एज इट इज़. इसी तरीके से बाकी के सभी Word's को फटाफट यहाँ पर मार्क कर लेते हैं। तो बाकी जो हमारा वर्ड है, मान लीजिए हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं इंट्रोड्यूस को और इंट्रोड्यूस को सेलेक्ट करने के बाद वापस से हम मार्क पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर इसका भी Similar Word यहाँ पे टाइप कर देते हैं। तो मान लीजिए इसका जो Similar Word है वो यहाँ पर हम मीट डाल देते हैं। मीट डालने के बाद यहाँ पर इसे मार्क कर देते हैं। मार्क करने के बाद अब हम यहाँ पर इंफॉर्मेशन पर डबल क्लिक करते हैं और यहाँ पर वापस से Mark Entry को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर इंफॉर्मेशन का जो Similar Word है वो यहाँ पे टाइप कर देते हैं। जैसे मान लीजिए हमने टाइप कर दिया डेटा और यहाँ पर इसे मार्क कर देते हैं। आप देखेंगे यहाँ पर हमने सिक्स Word's का यहाँ पर Similar Word मार्क कर दिया है। इसके बाद आपको यहाँ पर क्लोज पर क्लिक कर देना है। क्लोज पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे जितने भी हमने Word's यहाँ पे टाइप किए थे उन सभी Word's का यहाँ पर Similar Word ई एक्स यानी कि एग्जाम्पल के तौर पर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। जैसे ऑफिस की अगर हम बात करें तो ऑफिस का हमने यहाँ पर रखा था एजेंसी। उसी तरीके से अगर हम डिस्कस की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे टॉक ओवर दिखाई दे रहा है। फर्दर की बात करें तो आप देखेंगे यहाँ पर अपोजिट दिखाई दे रहा है और अगर इन्फॉर्मेशन की बात करें तो आप देखेंगे यहाँ पर डेटा दिखाई दे रहा है। मोस्ट की बात करें तो यहाँ पर हाईएस्ट दिखाई दे रहा है और इसके जस्ट नीचे इंट्रोड्यूस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मीट दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से हमने सभी Word's को यहाँ पर मार्क कर लिया है। मार्क करने के बाद जहाँ पर भी आप इसका इंडेक्स तैयार करना चाहते हैं आपको वहाँ पर एंटर करके नीचे आ जाना है। मान लीजिए हम यहाँ पर इसका इंडेक्स तैयार करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा Insert Index का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर Insert Index पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर इंडेक्स के नाम से आपको एक यहाँ पर डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा और यहाँ पर आपको दिखाई देगा इसका प्रीव्यू कि आपका जो इंडेक्स है वो इस तरीके से आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब आप कितने कॉलम में इसे इंडेक्स करना चाहते हैं तो बेसिकली हमारे पास ज़्यादा डेटा नहीं है तो हम यहाँ पर एक कॉलम को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। लैंग्वेज आपको छेड़ना नहीं है, लैंग्वेज आपको जो बाय डिफॉल्ट है वो यही रखनी है। और नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर आपको काफ़ी सारे टेम्पलेट्स दिखाई दे रहे हैं जिसमें से आप यहाँ पे कोई भी टेम्पलेट यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम अगर यहाँ पर फैंसी को सेलेक्ट करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर फैंसी का फॉर्मेट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर आप फ्रॉम टेम्पलेट्स की बात करें तो यहाँ पर जो बाय डिफॉल्ट टेम्पलेट्स है आपको वो दिखाई देगा। तो हम फिलहाल यहाँ पर इसे यही सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद डायरेक्टली आपको यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपका सेक्शन ब्रेक आपको दिखाई दे जाएगा और उसके बाद आपके जितने भी Similar Word's थे वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। अब मान लीजिए इस मार्क को हटाने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें जाना है सीधे होम टैब पर। होम टैब पर जाने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे पैराग्राफ ब्लॉक के अंदर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा शो और हाइड का, तो इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जो मार्क्स हमारे सामने यहाँ पर दिखाई दे रहा था वो सभी मार्क्स यहाँ पे हट चुके हैं और बेसिकली आपका जो इंडेक्स था वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। अब मान लीजिए आप यहाँ पर किसी वर्ड को यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि ऑफिस का एक और रिलेटेड वर्ड यहाँ पर मैं ऐड करना चाहता हूँ, तो उसे आप किस तरीके से ऐड कर सकते हैं। तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे यहाँ पर Update Index का। तो उसे आप किस तरीके से कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए हम वापस से चले जाते हैं ऑफिस वाले टेक्स्ट पर और ऑफिस वाले टेक्स्ट को हम वापस से सेलेक्ट करते हैं और वापस से हम चले जाते हैं रेफरेंस टैब पर और यहाँ पर हम वापस से Mark Entry को क्लिक करते हैं। Mark Entry को क्लिक करने के बाद और यहाँ पर हम इसका Similar Word यहाँ पर टाइप कर देते हैं। जैसे मान लीजिए सेकंड Similar Word जो हम टाइप करना चाहते हैं वो हम टाइप कर देते हैं डिपार्टमेंट। डिपार्टमेंट टाइप करने के बाद सिंपली आपको मार्क पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। मार्क पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे वापस से हमारा वो मार्क यहाँ पे ऐड हो चुका है और उसके बाद यहाँ से हम इसे क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद यहाँ पर आपको ऑफिस को सेलेक्ट करके रखना है, यानी जहाँ पर भी आप इसे इंसर्ट करना चाहते हैं आप उसके लास्ट में यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा Update Index का, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ऑफिस के जस्ट नीचे एजेंसी जो था हमने पहले ऐड किया था और उसके बाद जो हमने अभी डिपार्टमेंट ऐड किया है वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इंडेक्स के अंदर Update Index का भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने डॉक्यूमेंट में किसी भी Similar Word को अलग से Index कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।